प्रणाम सभी को, राम राम। Indian Army को एक बड़ी कामयाबी हाथ लगी है, इसलिए सभी इस वीडियो पे लिखेंगे Indian Army Zindabad. मैं आपको बता दूं, भारतीय सेना Poonch सेक्टर के अंदर जो चौकसी बनाए रखे हुए है, वहां पर कल रात को लगभग 10 और 10:30 के बीच में बॉर्डर के फेंसिंग के पास कुछ मूवमेंट नजर आई, जिसमें तीन आतंकी नजर आ रहे थे जो इस पार आने की फिराक में थे। हमारी Indian Army पूरी तरह से वहां पर डटी हुई थी और लगभग रात को 2 बजे जब ये फेंस के पास आना शुरू हुए, उसी समय Indian Army ने इनके ऊपर धावा बोल दिया और Indian Army ने उसी समय एक Pakistani आतंकवादी को वहीं पर ढेर कर दिया और दो वहां से जो है निकल गए। लेकिन जैसे जैसे सर्च ऑपरेशन चलता रहा, वहां पर एक और आतंकवादी मिला जो घायल अवस्था में गिरा हुआ था, जिसे जिंदा हिरासत में लिया और थोड़ी देर के बाद तीसरे आतंकी को भी जिंदा हिरासत में लिया हमारी Indian Army में। यानी कि तीन ये आतंकवादी चूहे की तरह बिलों में घुसकर बैठे हुए थे, जो वो सोच रहे थे कि रात के समय फेंस क्रॉस करके भारत में आ जाएंगे, लेकिन उनको नहीं पता कि हमारे जांबाज Indian Army के वहां पर बैठे हुए हैं और उनकी हड्डी पसली कर देंगे। और तीनों की हड्डी पसली की, एक को तो उसी समय मौत के घाट उतार दिया और दूसरा जो है वहां पर जख्मी हालत में बिलबिलाता रहा और उसे हमारी आर्मी ने वहीं पर जो है उसके ऊपर शिकंजा कसा और तीसरे को भी उसी समय जो है हिरासत में ले लिया। मैं आपको बता दूं, ये कल की खबर है और कल पूरी रात जो है ये एनकाउंटर चलता रहा। एनकाउंटर साइट के ऊपर से काफी सारा जो है उनसे मटेरियल भी बरामद हुआ है, जिसके अंदर मैं आपको बता दूं कि लगभग जो जो चीजें सर्च ऑपरेशन के अंदर मिली हैं उसमें तीन बैग्स हैं, जिसके अंदर 14 पैकेट थे नारकोटिक्स के, यानी कि ड्रग्स के पैकेट थे लगभग 14, जिनकी जिनका वेट जो था टोटल 17 केजी था। यानी कि देख लीजिए आप, ये आतंकवादी यहाँ पर ड्रग्स लेकर आते हैं और लोगों को और हमारे बच्चों को ड्रग्स के अंदर इन्वॉल्व करना चाहते हैं। 17 किलो ये नारकोटिक्स लेकर आ रहे थे, Pakistani करेंसी थी, कुछ डॉक्यूमेंट्स थे, कुछ खाने का सामान था इनके साथ। और जो इनसे इंफॉर्मेशन मिली है वो ये पता चला है कि ये तीनों के तीनों पीओजे के, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Jammu Kashmir के थे और मैदान मोहल्ला है जो कि गांव चंजाल पड़ता है, वहां के ये तीनों रहने वाले थे। जो इनसे बरामदगी हुई है वो मैं आपको बताना चाहूंगा। ये आप देख सकते हैं, इनसे जो बरामदगी हुई है ये आपके सामने है। ये सारा सामान ये लेकर आ रहे थे जिसके अंदर ड्रग्स हैं और कई Pakistani करेंसी है, 14 पैकेट नारकोटिक्स के थे और साथ ही में कुछ और भी डॉक्यूमेंट्स थे जो इनसे बरामद हुए हैं। तो तीन पाकिस्तानियों को जो है हमारी Indian Army ने वहां पर हमारी फेंस में एंटर करने की कोशिश कर रहे थे रात को, एक को तो वहीं पर ही गोली मार दी और दो जो है एक घायल अवस्था में वहां पर बिलबिलाता रहा और उसे भी हिरासत में लिया और तीसरे को भी जिंदा हिरासत में लिया है। मैं एक बार फिर से कहूंगा, Indian Army Zindabad। आप लोग भी कहिए Indian Army Zindabad। ये हमारी Indian Army है जिनकी वजह से हम लोग महफूज हैं, चाहे कश्मीर में हो, चाहे जम्मू में हो या फिर भारत के किसी भी कोने में। तो ये आज का अपडेट है, एक बड़ा अपडेट है जो Indian Army की तरफ से आया है। पीआरओ डिफेंस की तरफ से हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आई है, एक मेजर infiltration बिड थी ये, जिसे हमारी Indian Army ने नाकाम किया है Poonch सेक्टर Jammu Kashmir में। देखते रहें JK Media। धन्यवाद सभी को, राम राम।